अस्सलाम वालेकुम, this is Sajjad Haider from tutoria.pk, your Pakistan studies on screen instructor. हमने अपने चैप्टर वन में आइडियोलॉजिकल बेसिस ऑफ pakistan, मतलब pakistan की नज़रियाती असास के बारे में पढ़ा। चैप्टर टू में हमने जाना क़याम pakistan के बारे में, यानी मेकिंग ऑफ pakistan। चैप्टर थ्री में हमने लैंड एंड इन्वायरमेंट, यानी pakistan के ज़मीन और माहौल के बारे में पढ़ा। चैप्टर फोर में हमने हिस्ट्री ऑफ pakistan, यानी pakistan की तारीख के बारे में पढ़ा। आज चैप्टर फाइव में हम protection of womenright की बात करेंगे, यानी ख़वातीन के हकूक़ की तहफ़्फ़ुज़ की बात करेंगे। ख़वातीन को हकूक़ क्यों चाहिए? इसलिए कि उन पे तशद्दुद किया जाता है और उनको उनके हकूक़ नहीं दिए जाते। तशद्दुद मतलब वायलेंस, ख़वातीन के ख़िलाफ़ वायलेंस किया जाता है। आज हम इसी बारे में पढ़ेंगे, Violence against Women। लेकिन इससे पहले हमें यह जानना है कि वायलेंस होता क्या है। इसकी डेफिनेशन देखते हैं जो कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने दी है कि वायलेंस क्या चीज़ है। According to World Health Organization, the intentional use of physical force or power that result in or has a likelihood of resulting in injury, death, psychological harm or deprivation. इन तमाम चीज़ों से साबित होता है कि अगर इनमें से कोई एक भी चीज़ हो, डेप्रिविएशन हो, साइकोलॉजिकल हार्म हो, डेथ हो, इंजरी हो या लाइकलीहुड ऑफ इंजरी हो कि इंजरी हो सकती हो जिससे, ये सब के सब वायलेंस के अंडर आते हैं। वायलेंस को जानने के बाद हमें ये जानना होगा कि Violence against Women क्या है। Violence against Women is gender based violence. ये एक स्पेसिफिक जेंडर के खिलाफ है। फिजिकल, मेंटल और रिप्रोडक्टिव हेल्थ जिससे खराब हो उसको Violence against Women कहते हैं। Violence against Women की यूनाइटेड नेशंस ने डेफिनेशन दी है, आइए उस डेफिनेशन को देखते हैं। यूनाइटेड नेशंस के मुताबिक any act of gender based violence that result in or is likely to result in physical, sexual or mental harm or suffering to women, including threats of such acts, coercion or arbitrary deprivation of liberty, whether occurring in public or private life. इसका मतलब ये कि पब्लिक और प्राइवेट लाइफ में ख़वातीन के हकूक़ को सल्ब किया जाए या उनको हकूक़ ना दिए जाएं, उन्हें किसी किस्म की फिज़िकल, मेंटल या सेक्सुअल अब्यूज़ के लिए इस्तेमाल किया जाए या अब्यूज़ किया जाए, तो वो Violence against Women के अंडर आएगा।
यहाँ पर कुछ मिसकंसेप्शंस भी हैं। मिसकंसेप्शन ये है कि violence can not be done by someone within family, हालांकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। इसमें हम वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के फिगर्स को देखते हैं। According to the figures of World Health Organization, 1 in 3 women, जिसका मतलब है कि 35% women experience violence by family members और पीपल दे नो। वो लोग जिनको खवातीन जानती हैं या फैमिली मेंबर्स, वो भी खवातीन के खिलाफ तशद्दुद करते हैं। और according to the World Health Organization, एक में से 3 खवातीन, या जिसे कहें आपके 35% खवातीन इसी तशद्दुद का शिकार हैं। दूसरे ममालिक की तरह pakistan में भी Violence against Women होता है। pakistan में जिस किस्म का Violence against Women होता है वो है murder, molestation, acid attacks, domestic violence या डायरी रिलेटेड वायलेंस। ये pakistan में ख़वातीन के ख़िलाफ़ तशद्दुद या वायलेंस किया जाता है। ना सिर्फ ये फिजिकल बल्कि मेंटल, इमोशनल और फाइनेंशियल अब्यूज़ भी ख़वातीन के ख़िलाफ़ किया जाता है, जो Violence against Women में आता है। अगर हम Violence against Women को ब्रॉड टर्म में देखें तो इसमें एक विक्टिम है और एक ऑफेंडर है। हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि एक विक्टिम कौन है और ऑफेंडर कौन होता है। इसमें इसमें victim is not limited to a specified class of women. ये रूरल भी हैं, अर्बन भी हैं, शहरी भी हैं, देहातों में रहने वाले भी हैं। इनके बैकग्राउंड भी डिफरेंट हैं, डिफरेंट इकोनॉमिक क्लासेस से भी हो सकते हैं, इनके डिफरेंट रिलीजन हो सकते हैं, इनकी डिफरेंट कास्ट हो सकती हैं। तो ये थे विक्टिम्स। अगर हम ऑफेंडर्स की तरफ देखें तो ऑफेंडर्स भी डिफरेंट क्लासेस के होते हैं, डिफरेंट एजुकेशनल बैकग्राउंड होता है उनका, डिफरेंट कास्ट होती है, डिफरेंट रिलीजन होते हैं। सो ऑफेंडर्स और विक्टिम्स दोनों के बहुत ज़्यादा वैरायटी ऑफ क्लासेस, रिलीजन या आप ये कह लें कि डिफरेंट कास्ट होती हैं। ये वो लोग भी हो सकते हैं जिनको यह जानती हैं, या ऑफेंडर्स वो लोग भी हो सकते हैं जो कि कंप्लीट स्ट्रेंजर होते हैं। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि women are also responsible for committing violence against women, कि ख़वातीन भी ख़वातीन के ख़िलाफ़ तशद्दुद करती हैं। तो ये था वायलेंस और Violence against Women की basic definition. Violence against Women में मिथ क्या है और रियलिटीज़ क्या है, ये हम जानेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.